आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Define the function f R to R by y equal to f x equal to x की power three comma x belongs to R. Complete the table given below by using the definition. What is the domain and range of the function? Draw the graph of f. तो यहाँ पर हम देखेंगे हमारे पास फंक्शन है y equal to f x equal to x की पावर थ्री। तो हम इसका ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो ग्राफ कैसे आएगा हमारे पास, ये एक्सिस होगी एंड इन एक्सिस पे इसका ग्राफ ड्रॉ करना है। तो यहाँ पर क्या है, y इक्वल टू एक्स की पावर थ्री, x की पावर थ्री का ग्राफ कैसे जाता है, ऐसे जाता हुआ एंड ऐसे निकल जाता है नीचे। तो अब हम क्या करेंगे, जब माइनस थ्री पुट करेंगे फंक्शन में तो हमारे पास वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री पुट करने पर वैल्यू क्या आएगी, माइनस थ्री की पावर थ्री। यहाँ पर क्या आ जाएगा, माइनस थ्री की पावर थ्री। यहाँ पर क्या आएगा, माइनस टू की पावर थ्री। ये क्या आएगा, माइनस वन की पावर थ्री, जीरो की पावर थ्री, वन की पावर थ्री एंड टू की पावर थ्री। थ्री पुट करेंगे तो थ्री की पावर थ्री, फोर की पावर थ्री एंड फाइव की पावर थ्री। सॉल्व करेंगे तो पहले से वैल्यू हमारे पास कितनी आएगी, माइनस का ट्वेंटी सेवन। यहाँ पर माइनस टू की power three, minus eight, minus one, zero. यहाँ पर क्या आएगा, one, eight, twenty seven and sixty four, one twenty five. तो अब हम यहाँ पर देखेंगे ग्राफ में हमारे पास, अगर यहाँ पर हमारे पास वैल्यू है जीरो तो ये वाई पर एक्सिस पर भी जीरो होगा, बिकॉज ये हमारे पास एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है एंड ये हमारा फंक्शन है, ये वाई कैपिटल होगा बिकॉज एक्सिस है। तो हम यहाँ से लिखेंगे ये कैपिटल वाई एंड ये हमारा फंक्शन है y इक्वल टू एक्स की पावर थ्री। अगर एक्स एक्सिस पर यहाँ पर हम लेते हैं वन तो हमारे पास इसकी साइड एंड यहाँ पर वाई एक्सिस पर कितना होगा, वन के रिस्पेक्ट में कितना आएगा, वन। एंड जब हम यहाँ पर टू लेंगे तो इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पर क्या आएगा, टू के रिस्पेक्ट में एट। ऐसे ही यहाँ पर अगर हम लेते हैं थ्री तो थ्री के रिस्पेक्ट में यहाँ पर क्या आएगा हमारे पास, ट्वेंटी सेवन। ऐसे ही सेम प्रोसेस चलती रहेगी। यहाँ पर कहीं हमारा फाइव होगा, यहाँ फोर होगा एंड यहाँ पर आएगा फाइव, तो यहाँ पर क्या होगा हमारे बाई में वाई की पावर करेंगे तो कितना आता है? वन ट्वेंटी फाइव, तो ये आएगा वन ट्वेंटी फाइव एंड यहाँ कहीं सिक्सटी फोर होगा एंड ये मैच करेगा किससे? फोर से। तो ऐसे हमारा ग्राफ हो जाएगा। एंड अब हम जब नेगेटिव साइड जाएंगे minus one minus two minus three पर, तो यहाँ पर जब हम माइनस वन लेंगे तो इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पर क्या होगा हमारे पास? माइनस वन वाई एक्सिस पर। जब यहाँ पर हम लेंगे माइनस टू तो इसके रिस्पेक्ट में यहाँ पर क्या होगा हमारा? माइनस एट। ये थोड़ा लॉन्ग हो गया है तो यहाँ पर माइनस एट आएगा। एंड जब यहाँ पर माइनस थ्री लेंगे तो इसके रिस्पेक्ट में ये ग्राफ से जहाँ मिलेगा ये ऐसे जाएगा। एंड ये जब ग्राफ से मिलेगा इस पॉइंट पर तो ये एक्सिस से मिलने के बाद कितना आएगा हमारे पास? माइनस का ट्वेंटी सेवन। तो हमारा ग्राफ इस टाइप से जाएगा इस फंक्शन का एंड टेबल की वैल्यू ये आएगी। यही हमें फाइंड करना था। Now domain and range. तो डोमेन कौन सी वैल्यू होती है? डोमेन वो वैल्यू होती है जो हम डिफाइन करते हैं, means domain equal to domain में कौन सी वैल्यू आएंगी जो हमने गिवन की है, means minus three minus two minus one zero one two three four five. तो यहाँ पर हम देखेंगे कि फंक्शन हमारा वेरी कर रहा है आर से आर, तो हम टोटल कितनी वैल्यू दे सकते हैं? आर वैल्यू दे सकते हैं। एंड यहाँ पर हम देख रहे हैं टोटल कंटिन्यू वैल्यू देते चले जा रहे हैं, तो हमारी डोमेन क्या होगी यहाँ पर आर एंड रेंज क्या आएगी? रेंज वो वैल्यू होती है जो वैल्यू हमें प्राप्त होती है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं एक कंटिन्यूअस फंक्शन है, वाई को पूरा कवर कर रहा है वाई एक्सिस को, तो ये पूरी रियल लाइन कवर करेगा ना, तो हम रेंज क्या कहेंगे इसकी? आर, because x axis भी कवर हो रही है हमारी और वाई एक्सिस भी पूरी कवर हो रही है, कोई भी पॉइंट नहीं छूट रहा है। तो हम रेंज क्या होगी यहाँ पर आर एंड डोमेन क्या होगी आर। यही हमारा क्वेश्चन का आंसर होगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।